हलो दोस्तों अपसे भी का स्वागत है जी आई जी वसीम चैनल में एंड़ीज आज की इस वीडियो में हम इन्फिनिक्स जीडी 10 परो में जो आपको बैक लाइट लाइट देखने को मिलता है उसके फीचर के बारे में बताने वाले कैसे क्या कॉस्टमाइज कर सकते हैं एंड वीडियो को शुरू करते हैं कि अगे तो दोस्ति चलते हैं हम सेटिंग में आपको दिखाते हैं डिटेल में हो कएगी सबसे पहले यहां पर नीचे हमको सलाइड करना पड़ेगा यहां पर अप्सन आपको देखने को मिल जाता है इसमें इंड इस हम एंड़र होते हैं इने बल राता है नहीं उसकर ना है तो डिसेबल कर सकते हैं इसके लगए सबसे पहले मिलता है इनकॉमिंग कॉल्स एंड इस पर इस यह होगा कि जब भी कॉल आएगा तो यह बिलिंक करेगा यहां पर आपको कुछ कुछ तीन टाइप के देखने को मिलते हैं कि कैसे लाइट बिलिंक करें तो एक तो ऐसे अपडाउन जैसा दिखता है एक मतलब ऐसे लगता है कि on off जैसा देख सकते हैं ऐसे कुछ देखने को मिल जाता है एक और देखने को मिल जाता है यह कुछ strip जैसा ऐसा लगता है run कर रहा है तो यह option देखने को मिल जाता है इसमें second के इस option की बात किया जाए तो देखने को मिलता है notification के लिए कोई भी YouTube का या email का कोई भी मतलब WhatsApp हो गया हो गया ऐसे notification आएंगे तो यहां पर भी आप कर सकते हैं जैसे पहले वाले मैं देखने को मिलता था तीन टाइप का वैसे इसमें भी देखने को मिल जाता है चार्जिंग और लाइक लिए स्रफ एक ही आपको डिसाइन देखने को मिलता है ही आप टारया जा करने कके तु आप चाहें तो इसको भी नेबल कर सकते हैं इसके लग इस नेक्ष्ट चले तो यहां बें मिलता है टाइब के देखने को मिल जाते हैं इस मैसेज जो आप चाहे वो मतलब सेट कर सकते हैं वैसे कि इस मैं यहाँ पे आपको लाइव टेस्ट करके भी दिखाऊंगा एंड कि इस नेक्ट नीचे चले तो मिलता है हमें यह देख सकते हैं फॉलो म्यूजिक रिदम यह इस बहुत ही कमाल का लगा मुझे इसको भी मैं जरूर से आपको टेस्ट करके बताने वाला हूँ इसका लागिस यहाँ पे नीचे मिलता है एक ऐसा अप्शन जो कि अगर आप ऐसे फोन को रख देते हैं तो लाइट बिलिंक होगा एंड फोन जब भी कॉल आएगा तो एटोमेटिकली व यहांबर अब इसक बढ़ेखेंगे लि़्यार के में स्टेफ मुद्टा है थी मुद्ध यहाँ पर देख वता हैज सो charging में plug-in कर दिये हैं बटन को on करते हैं देखते हैं कि इसके साथ charge होता है यहां पर charging के लिए बस यही एक design देखने को मिलता है यह भी सभी लगता है बट बहुत ही थोड़े समय के लिए blink होता है सिर्फ एक इसके लावा नीचे देखेंगे इस्टार्ट अप के लिए तो यह तो बैसिकली आप स्विच आप करेंगे तो हो जाएगा गेमस देखने को मिल जाता है अब गेमस में क्या है एक सारेना चू अप्लीकेसं देखने को मिलता है उसको इनेबल कीजिएगा तभी यह दिखेगा जैसे इनेबल कीजिएगा तो थोड़ी देर के लिए दिखेगा अलमाश टेक सेकेंड उसके बाद से तो गैस दिखेगा तो यह भी एक अलग सा मतलब देखने को मिल जाता है इसमें और यह पुआ थिरी में भी पहले ऐसे ही था उसमें भी हमने टेस्ट किया था इसका लबागा इस अब मिलता है हमें एक जो फॉलो म्यूजिक रिदम तो इसको बैसिकली मैं आपको टेस्ट कर सबसे बेस्ट फीचर मुझे यह लगा कि यह म्यूजिक के लिए सिंक कर लेता है तो यहां पर देखने में बैक से बहुत ही सांदार लगता है तो यह मस्त लगा मुझे इसका लगा इस मिलता है यह वाला अपसन एंड इस यह कॉलिंग टाइम पे तो इस बैसिकली मैं कॉल क करता है बहुत ही सही है यह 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 पिछर बहुत ही सही है और सांथ में इस बैटरी से भार वियह मतलब ऐसे फोन रखेंगे तो आटोमेटिक लिए साइलेंट रहेगा तो रिंग भी नहीं करेगा तो यह भी एक feature मुझे बहुत ही सही लगा दोस्ता आपने देख लिए इसका बैग लाइड लेडी फीचर कैसा देखने को मिलता है इसके सारे सेटिंग्स मैंने डिटेल में बता दिया तो इस इतना ज्यादा यूजेबल तो नहीं है मतलब थोड़ा सा गीमिकी टाइप में इ म्यूजिक जैसा तो काफी ज्यादा सही होता है तो दोस्त फिलाल वडियो में इतना उम्मीद है आपको वडियो अच्छी लगी होगी जरूर से वडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए तो कीज मिलते हैं आप से एक ले वडियो में तब तक के लिए दोस्त बाइ बाइ